नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डीवी धामा के साथ। किसान भाइयों, एन पी के 19 19 19 का उपयोग अधिकतर हम अपनी फसलों में स्प्रे द्वारा करते हैं और उसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी हमें मिल जाता है। और इसको किसान भाइयों घर पर बहुत ही आसानी के साथ बना सकते हैं, काफ़ी सस्ता भी हमें पड़ जाता है। लेकिन इसको जैसे ही किसान भाई हम घर पर बनाते हैं उसके उपयोग करने पर काफ़ी सावधानी हमें बरतनी पड़ती है। इसके लिए काफ़ी कुछ अगर आप सावधानी बरतेंगे तभी अच्छे से आपका काम कर पाएगा, वरना किसान भाइयों ये हमारी फसलों को नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो चलिए पहले जान लेते हैं इसके बनाने का तरीका, जो कि बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको ले लेना है दो किलोग्राम डीएपी, आधा किलो किसान भाइयों यानी कि 500 ग्राम पोटास और आधा किलो यानी कि 500 ग्राम यूरिया खाद। इन तीनों उर्वरकों को लेने के बाद किसान भाई आपको करना क्या है, आप डीएपी व पोटास को एक जगह मिलाकर एक बाल्टी लेकर उसमें थोड़ा पानी ले लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे। उस पानी में किसान भाइयों आपको ये दोनों चीज़ डाल करके दो दिन के लिए रख देनी है और छाया वाली जगह पर आप इसको रखेंगे। और किसान भाइयों दो दिन बाद ये मिश्रण उसमें घुल जाएगा और जैसे ही ये मिश्रण किसान भाइयों दो दिन बाद आपकी बाल्टी में अच्छे से घुल जाए तो उसके बाद आप इसको किसी कपड़े वगैरह की सहायता से छान लेंगे। जो इसमें से नीचे से गाद वगैरह निकले किसान भाइयों आपको उसको एक तरफ डाल देना है, केवल वो छना हुआ पानी ले लेना है। और उसके बाद किसान भाइयों आपको इसमें मिला देना है आधा किलो यूरिया खाद, जो कि तुरंत ही इसमें घुल जाएगा। तो ये मिश्रण हो गया किसान भाइयों आपका एन पी के 19 19 19 तैयार। आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन किसान भाइयों इसके साथ कुछ सावधानी आपको बरतनी है, जो कि जैसा कि मैंने पहले बताया, पहले तो आपको डीएपी और पोटास को घोल करके छान लेना है, तभी आप इसमें यूरिया खाद ऐड करेंगे। और किसान भाई इस तरीके से आपका जो है एनपीके तैयार होने के बाद में आप तुरंत ही इसका उपयोग कर लेंगे, यानी कि एक या दो दिन के अंदर ही आप इसका उपयोग कर लें। उसके बाद किसान भाई आप इसे लंबे समय तक ना रखें, क्योंकि ये एसिडिक हो जाता है, यानी कि तेजाब इसका बन जाता है। इसलिए अगर आप अधिक लंबे समय तक रखकर इसका दोबारा से स्प्रे करेंगे तो किसान भाइयों आप समझ सकते हैं कि ये आपकी फसल को फ़ायदा पहुंचाने के बजाय नुकसान पहुंचाना शुरू कर देगा, यानी कि आपकी फसल बर्न भी हो सकती है, जल भी सकती है। तो इसलिए किसान भाइयों आप केवल इतना ही एन पी के 19 19 19 तैयार करें जितना आप एक ही बार के में उसका उपयोग कर ले, यानी कि स्प्रे कर ले, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको इसका मिल जाएगा। और जो ये मिश्रण आपका बन करके तैयार हुआ है आप इसको आधा एकड़ में उपयोग कर सकते हैं, आधा एकड़ में आप इसका स्प्रे दे सकते हैं। तो इस तरीके से आपकी फसल काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करने लगेगी। तो किसान भाई ये थी आज की जानकारी। जानकारी पसंद आई तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। एक नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।